चलो देखो आगे। तो ऐसे कितने लोग हैं जो कल नहीं आए थे? सब आए थे, 2-3 लोग हैं, ज्यादा नहीं है, 4-5 लोग। अगर आप पे मोबाइल है तो ये क्लास तुम्हारे कल वाली, ओए बात नहीं, अगर आपके पास मोबाइल है तो ये कल वाली क्लास आपके घर तक पहुंचा देंगे, और नहीं है तो कल आप 6 से 7 आ जाइए, कल वाली जो क्लास छूटी हुई है वो कवर करवा देंगे। हाँ, सुबह या फिर शाम को जो अगर यहीं रहते हो तो, और अगर मोबाइल है तो तुम्हारे घर पे पहुंचा देंगे क्लास मोबाइल में, तो समझ में आ जाए, छूटेगी नहीं क्लास। अगर 1-2 क्लास की दिक्कत होगी, अब कोई 8 दिन नहीं आवे तो फिर दिक्कत होगी, ठीक है। तो आप घर बैठ, जिन पर मोबाइल ना हो, नेट व्यवस्था ना हो, तो वो यहीं आ जाना, यहीं करवा देंगे, ठीक है। चलो तो या फिर शाम को अगर यहीं के ही रहते हो तो। चलिए तो देखो आगे बढ़ता है। average कल शुरू किया था हम लोगों ने, बहुत ही सरल और न्यायाधिक छोटा सा टॉपिक है, ठीक है भैया। तो औसत की अगर हम बात करें तो औसत किसे कहते हैं ये जानते हैं हम लोग, ये हम लोग कल बता दिया था कि औसत किसे कहते हैं। देखना ध्यान से आगे देखो, औसत बराबर होता है जितने भी आंकड़े दिए गए। अब नहीं लग रही ठंड, वो गर्मी यहां तो लग रही है, ये मान लो ये लग रहा है बर्फ और झरने लग जाए, शिमला पहुंच गए, ठीक है। आगे देखो आप, सबसे ज्यादा मान लो गर्मी यहीं रहती है, 450 वाट, ये देखो तुम तक तब भी नहीं पहुंचती होगी इतनी ज्यादा। देखो आगे, कम से कम 1000-1200 वाट की यहाँ गर्मी है। देखो आगे, तो आप हमें ये बताइए, अब ध्यान से देखना, हमने आपको कल ये बताया था average बराबर दिए गए जितने भी आंकड़े दे रखे हैं उन सबका योग और बट्टे में उनकी संख्या। जितने भी आंकड़े दे रखे हैं उन सबको जोड़ दो और बट्टे में उनकी संख्या। जितने भी दे रखे हैं उन सबको जोड़ के बट्टे में उनकी संख्या, यानी average बराबर योग बट्टे उनकी संख्या। नहीं समझे आप, कोई दिक्कत नहीं। मैं आपसे कहूं, जैसे आप मुझे बताइए 4 5 6 का average, तो average बराबर होगा सबको जोड़िए तो 4 + 5 + 6 बट्टे 2, सॉरी कितना आएगा, 3 आएगा। क्यों? क्योंकि संख्याएं कितनी हैं, 3 संख्याएं, तो जितनी संख्याएं हैं उनको जोड़िए तो 4 और 5 9 और 6 15, और 15 3 संख्याएं तो बट्टे में 3, तो कितना आंसर आ जाएगा, 5। इसके अलावा हम लोगों ने यह भी जाना था average, अगर संख्याएं क्रम में हो, अगर संख्याएं क्रम में हो, ये तो परमानेंट काम करेगा ऑलवेज, चाहे कुछ भी हो जाए, चाहे सूर्य निकले या ना निकले, ये काम करेगा। अगर संख्याएं क्रम में हो, क्रम में मतलब सीरीज में होनी चाहिए, और सीरीज में भी एपी में होनी चाहिए, समांतर श्रेणी में। ऐसी संख्याएं जिनका डिफरेंस समान हो, ऐसी संख्याएं जिनका डिफरेंस समान हो, 1 2 3 4 5 6 डॉट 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 डॉट, ये सब कैसी है? सीरीज है। या जरूरी नहीं एक एक का गैप हो जितने का, लेकिन बराबर हो। 10 20 30 40, यहां गैप कितने कितने का है? 10 10 का। 1000 2000 3000 4000, हजार हजार का गैप है। तो संख्याएं अगर क्रम में हो तो average हम एक तो ये भी कह सकते हैं बीच की संख्या होती है, और हम ये भी कह सकते हैं कि average निकालने का तरीका होता है प्रथम पद प्लस अंतिम पद और बट्टे में 2, प्रथम पद प्लस अंतिम पद और बट्टे में 2। इतनी बात सबको समझ में आई कि नहीं? प्रथम पद प्लस अंतिम पद बट्टे में 2। लेकिन ये काम तभी करेंगे जब संख्याएं किसमें होनी चाहिए? क्रम में होनी चाहिए। अगर संख्याएं क्रम में नहीं होंगी तो ये काम नहीं करेंगे। कल हमने सवाल भी कराया था जो एमपी पुलिस में आया था। आप देखो यहां ये क्रम में है तो यहां तीनों तरीके काम करेंगे। पहला तरीका ये बता दिया, सबको जोड़ो बट्टे में उनकी संख्या, सबको जोड़ो बट्टे में उनकी संख्या। दूसरा तरीका बीच की संख्या, बीच की संख्या 4 5 6 में कितनी है? 5। तीसरा तरीका प्रथम पद अंतिम पद, तो 4 और 6, प्रथम पद अंतिम पद, 4 और 6 10 और बट्टे में 2, तो कितना आ जाएगा? 5। ऐसे भी 5, ऐसे भी 5, ऐसे भी 5। तो जब सीरीज में हो संख्याएं तो वहां तमाम तरीके होते हैं। मैं कहूं 1 से 100 तक की संख्याओं का औसत, तो आपको कुछ नहीं करना, 1 प्लस 100 बट्टे 2। 1 से 1000 तक की संख्याओं का औसत, तो 1 प्लस 1000 बट्टे 2। 1 से 10 लाख तक की संख्याओं का औसत, तो 1 प्लस 10 लाख बट्टे 2। ठीक है कि नहीं? ठीक है। सम संख्याओं का औसत 1 से 1000 तक, तो पहली 2 और लास्ट 1000, बट्टे 2। विषम संख्याओं का औसत, तो पहली 1, अब एक तो विषम सब जानते हैं, जो 2 से कट जाए वो सम, ना कटे वो विषम, और लास्ट में 999 आ जाएगी क्योंकि 1000 तो कटती है 2 से, बट्टे 2। तो ये सब सवाल हम लोग कल कर लिए थे, फिर लास्ट में आगे बढ़ रहे थे। फिर हमने लास्ट में आपको ये सिखाया था कि आपको जैसे ये दे रखा हो 5 क्रमागत संख्याएं जिनका औसत मान लो कुछ भी दे रखा है 43, अब बताइए उनमें छोटी संख्या क्या होगी, उनमें छोटी संख्या क्या होगी। तो आपको हमने एक बात बताई थी कल, क्या बताई थी? बात ये बताई थी कि average 5 क्रमागत संख्याएं, क्रमागत संख्याओं का मतलब जानते हैं, ऐसी संख्याएं जो किसमें होनी चाहिए, क्रम में। और पीछे आगे देखो, ऐसी संख्याएं जो किसमें होनी चाहिए, क्रम में। क्रम मतलब जानते हैं लगातार, 1 2 3 4 5 6 7 8 9, ये सब क्रम में। तो हम संख्याएं मान लेते हैं, क्रमागत संख्या है ना, x, x plus 1, x plus 2 और x plus 3 और x plus 4। कितनी संख्याएं मानेंगे बोलो, मौसम थोड़ी गए, बोलो जल्दी, कितनी मानेंगे? 5। 5 दे रखी है तो 1 2 3 4 5।
अब तीनों तरीके काम करेंगे, सबको जोड़ के 5 का भाग दे सकते हो, पहला अंतिम जोड़ के 5 का भाग दे सकते हो। इतना ज्यादा क्यों करें, average बीच की संख्या होती है, तो ये average हो गया, तो average हो गया बीच की संख्या x plus 2, जिसका मान आपको गिवन है कितना, 43। तो आप बताइए x बराबर कितना आ जाएगा, 41। तो सबसे छोटी संख्या 41, उससे बड़ी 42, उससे बड़ी 43, उससे बड़ी 44, उससे बड़ी 45। इसका हमने एक और तरीका बताया था कि average बीच की संख्या होती है। अब देखो 43 संख्याएं हैं तो ये बीच की है गई, 5 लड़का बैठे हैं या लड़कियां बैठी हैं, अब एक अब हम खड़ी हो गई बीच की में, तो अब कितनी, 2 इधर 2 इधर, ऐसे ही तो बची, 2 इधर और 2 इधर, 2 इधर और 2 इधर। तो आप बताइए 2 इधर और 2 इधर, 43 से 2 छोटी बीच में ना ये, तो 42 और 41, और बड़ी 44 और 45, तो छोटी पूछी है तो 41 खत्म। ये भी हम सिखा दिए थे कल। इसके बाद भी हम ये समझा दिए थे, अगर संख्याएं दे दे 53, मान लो 53 संख्याएं हैं और कैसी है क्रमागत, वही 53 क्रमागत संख्याएं, अदरवाइज काम नहीं करेगा ये। 53 क्रमागत संख्याएं जिनका average दे रखा है आपको 103। अब बताइए छोटी संख्या क्या होगी, बोलो फटाफट, अब बोलो। कल बताए थे, इतना कल करा दिए थे, नहीं पढ़े तो ऐसे ही बेचनी पड़ेगी, और क्या करोगे, पेट तो भरना ही अपना, ब्याह होगा और उनका कुछ कुछ करना ही पड़ेगा। देखो तो आप बताइए, इधर देखना, तो हमने कल भी समझाया था, जिनकी नौकरी 2021 में लग गई उनकी लग गई, फिर मत सोचिए आप सरकारी नौकरी के सपने, 5 साल बाद चुनाव होगा तब कहीं आएंगी, तब तक तुम बूढ़े हो जाओगे या सब प्राइवेट हो जाएगा तब तक। हैं? तीसरी लहर भी आ रही है, चुनाव भी आ रहा है, लेकिन इतिहास रहा है जब जब चुनाव और लहर आई है तो लहर पीछे हो गई है, चुनाव पहले आया है। तो चुनाव आएगा और चुनाव से पहले वैकेंसी भी आएंगी। अब पूरी, चाहे वो 1 साल में हो चाहे 2 साल में हो, लेकिन आएंगी, पेपर होगा और तो फॉर्म तो आ जाएंगे, और नहीं अदरवाइज तो पिछले 5 सालों में वैकेंसी नहीं आई। यूपीएसआई 5 साल, लेखपाल 5 साल, सब 5-5 साल बाद आए। तो ये तो है, मान लो फॉर्म हो गया, रिजल्ट आ गया, तो अगर मान लो 2 साल बाद ज्वाइन हुई तब तक ब्याह शादी तो कर लोगे, अपने सर्टिफिकेट दिखा के लग गई है।
देखो आगे, चलो आगे देखो। तो इसलिए लग जाए बढ़िया है। 53 क्रमागत संख्याएं और सब फॉर्म डालो। वो भी देखा था, एक पेपर था वीडियो वाला, 2018 का पेपर था, बेचारों की ज्वाइनिंग थी 2021 अप्रैल में, अप्रैल में या मई में थी, और अप्रैल में पेपर ही कैंसिल हो गया, मतलब पूरा रद्द। अब तुम सोचो 2018 में जिसने तैयारी की, अब जिनकी बेचारों की ज्वाइनिंग थी मई में, वो कुछ करते ही नहीं थे, एक आध दो मेरे परिचित थे, अब क्या मई में ज्वाइनिंग पे जाना है, ब्याह शादी उनके किसी किसी के हो गए थे, किसी किसी फिक्स हो गए थे। अब जिनके हो गए वो हो गए, जिनके फिक्स हुए थे सोच रहे थे बाद में करेंगे, ज्वाइनिंग के बाद करेंगे, उनके तो कैंसिल हो जाएंगे अब। हाँ, ये अब बेचारे दोबारा इनका सब कुछ होगा। हाँ देखो आगे, तो 53 छोटी, आगे देखो 53 क्रमागत संख्या, इसलिए भरोसा नहीं है नौकरी का कोई, जिसमें फॉर्म आए डाल दो। ये जरूरी नहीं है कि हम पुलिस का ही देंगे, जहां में आए, जीडी में, रेलवे में, पुलिस में, पेट में, वो तो कम कहते हैं जो पेट का भी नहीं डाल पाए फॉर्म, सब दो बस। अभी का हाल ऐसा है, चपरासी की मिल जाए वो भी बुरी नहीं है, छोड़ दो बाद में दूसरी पकड़ लो। देखो आगे, हाँ चलो इधर देखो आगे। तो आप हमें ये बताओ, 53, ध्यान से देखना, 53 क्रमागत संख्याएं का average दे रखा है कितना, 103। 53 क्रमागत संख्याओं का average दे रखा है 103। अब देखो आप बताइए 103 संख्याएं हैं, तो एक ये खुद हो गई बीच में, अब बची कितनी, 52। अरे 53 में से एक घटाइयो तो कितनी बची, 52 बची। अब 52 में थे 26 जालों को और 26 जालों को, ये बीच में है ना, तो बड़ी चाहिए तो 26 जोड़ दो और छोटी चाहिए तो 26 घटा। अरे पीछे को जाने पर घटाते हैं, 5 तो छोटी 4, 4 तो छोटी 3, 3 तो छोटी 2, यही तो यहां किया था। देखो 43 5 3, एक हटाओ 4 बची, छोटी चाहिए 2 घटाए दो, बड़ी चाहिए 2 जोड़ दो, एक ही बात है। तो 26 घटाएंगे तो कितना बचेगा, 75। और मान लो ये तो हो गई चलो छोटी, अब हमें चाहिए बड़ी, तो बड़ी कौन सी हो जाएगी, जोड़ दो 129, जो हो गई बड़ी। अब आप सबको समझ में आ गया, बोलो हाँ या ना। लेकिन यहीं दे दो थोड़ी सी एक बात, क्या कि 43 क्रमागत सम संख्याओं का औसत, सम को इंग्लिश में इवन कहते हैं, जो 2 से कट जाए।
सही है कि नहीं सही है? इनका जो औसत है 43 क्रमागत सम संख्याओं का औसत मान लो 104 है। अब बताइए छोटी संख्या क्या होगी, बताओ कितना? हाँ तो कल चल रहा है, लड़कियों में किसी का कोई दिमाग नहीं चल रहा, अब नहीं लग रही होगी गर्मी इतनी ज्यादा, ये गलती तुम्हारी है, चलाया नहीं, और तार निकले डले चलेगा कैसे? और आया कुछ इनका बीच में, और दावत में आयो जो करके बैठे ससुराल में आयो, करो चुपचाप। देखो आगे, 43 क्रमागत सम संख्याओं का औसत पढ़ लो, समझा रहे हैं, इस साल नौकरी नहीं लगी बहुत दिक्कत हो जाएगी तुमको, अभी प्यार से समझा रहे हैं बहुत। 43 क्रमागत सम संख्याओं का औसत दे रखा है, कितना दे रखा है? 104। अब मेरे भाई आप बताओ ध्यान से, कितना है? 104, पक्का? हाँ बिल्कुल। अब आप बताइए संख्याएं कितनी बची? अरे 43 थी, एक हटा दो, कितनी बची? 42। कितनी बची? 42। तो आप बताइए 21 जालंकू होंगी और 21 जालंकू होंगी, 21 संख्याएं जालंकू होंगी और 21 संख्याएं जालंकू होंगी। आप बताइए ये वाली बात पल्ले पड़ी कि नहीं पड़ी? अरे 43 आदमी बैठे, एक बीच का 104 है, तो 21 जालंकू बैठे दावत में, 21 जालंकू बैठे, 21 21 42 और 1 43। अब आप हमें ये बताओ, देखो जे संख्याएं थी लगातार, न सम न विषम, जे संख्याएं थी लगातार तो एक एक का डिफरेंस था। अरे लगातार कैसे होती है? 41 42 43 44 45 46, जे भी ऐसे ही होती है, 103 104 105 106 लगातार, लेकिन जे ऐसे नहीं होती। सम संख्या लगातार एक एक एक, एक का डिफरेंस नहीं आता है। देखो सबसे पहली 2 है, फिर 4, फिर 6, फिर 8। अब समझने वाली बात है, और नहीं होती 1 2 3, सम विषम कुछ नहीं कहता, सम विषम कुछ नहीं कहता, तो ही होती। अब आप बताओ इनमें डिफरेंस कितने का है?
यहां तो जा से ये डबल है। अब हम यहां से आपसे ये कहें, ये बताओ 5 अंकों बाद, एक के 5 अंकों बाद कितनी संख्या आएगी? तो 5 जोड़ दो, कितनी आ जाएगी? 6। 1 2 3 4 5, मतलब 5 नंबर पे कुछ ही पूछ ले। जबकि यहां 5 नंबर बाद पूछ ले तो 6 नहीं आएगी, यहां 2 2 का गैप है तो 2 पंजे 10। समझे कि नहीं समझे? यानी 2 2 का गैप है। ऐसे ही पूछ ले वो बताओ 1 3 5वें नंबर की संख्या बताइए। तो यहां आप ऐसा नहीं करेंगे कि 5 जोड़ दो ना, 2 2 का गैप है तो 4 अंकों बाद 2 चौके 8 जोड़ना पड़ेगा और संख्या कितनी आएगी? 9। जैसे देखो 4 सॉरी 5 फिर 7 फिर 9। अरे घुस रहा है दिमाग में, ने कहा जहां सम विषम हो वहां एक एक का डिफरेंस नहीं होता, वहां डिफरेंस कितने कितने का होता है? 2 2। और जहां लगातार कह दे वहां एक एक। वो कह दे 3 से कटने वाली तो डिफरेंस कितने का आता? 3 का आ जाता। 15 से कटने वाली तो डिफरेंस कितने का आ जाता? 15 का। ओ पीछे कहां देख रहे हो नीचे? पेन से कुछ करने को कह रहे तुमसे, पहले इधर समझ लो, पेन तो मिल जाएगी, ये थोड़ी मिलेगा फिर दोबारा। ठीक है, तो आप बताओ 3 3 का, हम कहें 7 से कटने वाली संख्या है तो कितने कितने का डिफरेंस होता है? जिससे कट रही है बस उतना ही डिफरेंस होता है, क्या दिक्कत है? चलिए सवाल पे आ जाइए। तो आप बताइए, अब यहां छोटी चाहिए, छोटी संख्या चाहिए तो हम 21 नहीं घटाएंगे, यहां पे 42 घटाएंगे। काहे एक गैप कितने का होता है? 2 का। एक गैप कितने का होता है? 2 का। तो 21 आएंगी, 21 कितने की हो जाएंगी? 42। तो यहां 42 घटेगा और बड़ी चाहिए तो 42 जुड़ेगा। तो 104 में से 42 घटाइयो मेरे भाई, 62। और बड़ी चाहिए तो 42 जोड़ दो, आप बताइए कितना आ जाएगा? 106। तो ये तो हो गई बड़ी और ये हो गई छोटी। अब आप बताइए क्या आपको ये बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? किसी को दिक्कत इस बात में? बिल्कुल नहीं। और नोट नहीं करो, बाद में करिए इकट्ठा। ठीक है, अगला नोट करने में 1.5 घंटा लगा दोगे, सिलेबस कैसे होगा पेट तक जितना टॉपिक है उसके। अगला देखो ध्यान से, हम लोग कोशिश करेंगे पेट तक करने की, जितने टॉपिक है उतने कर लेंगे, ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों मिला के। मान लो संडे को ऑनलाइन घर पे बैठे क्लास रख ली 3-4 घंटे की लंबी लंबी कर लेंगे, टेंशन नहीं लो। देखो आगे है भैया क्या करे, ये तुम बीच की जो मांग काटते हो, मांग नहीं रहेगी अगर नहीं पढ़े तो। पढ़ लो, ये सब चला गया जमाना तेरे नाम वगैरह है, हमारी तरह रहा करो। देखो हमने लॉकडाउन में बहुत छोटे छोटे करा लिए थे, अब आराम से 2 महीने हो गए छोटे छोटे कराए थे। देखो आगे, फिर हमने शीशा ही नहीं देखते अब जल्दी में। देखो आगे चलो, अब तुम बीच की मांग काटो, हमारे जैसे कर लो, फर्क कुछ नहीं पड़ना, कुछ नहीं पड़ना, ये तुम्हें लगता है नहीं पड़ता। जिन पर ये फर्क पड़ता है वही फिर बाद में जाके गाने गाते, मैंने तेरे लिए जग छोड़ा तू मुझको छोड़ गई, या वो प्रिया प्रिया क्यों बुला दिया, ऐसे ही लोग गाते हैं। देखो आगे, सवाल क्या था? सवाल ये था 43 क्रमागत संख्याओं का औसत इवन। अब आप बताइए, यहां दे दें, छोटा सा देते हैं, 13 क्रमागत सम, सम तो हो गया विषम, संख्याओं का औसत दे रखा है भैया 43, ये तो 13 है, आप ऐसे भी कर सकते हो लिख लिख के, पर बड़ा होगा तब नहीं कर पाओगे। छोटी संख्या बड़ी संख्या बता दी, चलो कुछ भी क्या पूछे उसमें, सब तो निकाल लेंगे, वो संख्या निकालना सीख जाए आप। कितना आ जाएगा? 31 55, छोटी 31 और बड़ी 55। आ गया सबका? आया कुछ? लड़कियों में किसी का नहीं आया? आ गया सबका? देखो चलो 43, आप बताइए 43 की अगर हम बात करें तो 43, इसको कैसे भी कर लो, अब आपकी इच्छा, क्या बताएं हम इसमें। 43 बीच की संख्या हो गई तो 13 में से एक ही हो गई, बची कितनी? अरे बोलो, 13 में से एक ही हो गई, बची कितनी? 12। 13 में से एक ही हो गई, बची कितनी? 12। तो आप बताइए 43 में से एक, सॉरी एक ही हो गई, 12 बची।
6 संख्याएं आगे और 6 संख्याएं पीछे, तो या तो 6 लिख लो, क्या दिक्कत है, लो 41 42 नहीं लिखेंगे यहाँ पे। कोई पूछे 42 काहे नहीं लिखेंगे, अरे विषम है और विषम में 42 42 दो से कट जाता है, नहीं लिखेंगे। बात पीछे 39 और बासे पीछे 37 और बात पीछे 35 और बात पीछे और बात पीछे। ये तो करेंगे बेवकूफ लोग, अच्छे बच्चे कैसे करेंगे? अरे 6 संख्याएं हैं तो 12 घटा दो, 43 में से 12 गया, कितना बचता है? इसकी जरूरत ही नहीं। लास्ट सवाल इस टाइप का, आप बताइए, हमने कहा 3 से विभाज्य होने वाली 43 संख्याओं का औसत 263 नहीं कटेगा, रुको 261 है। बड़ी संख्या बता दो, क्या बताएं, क्या पूछे इसमें, सब तो कर ही लोगे आप। 324, 324, वाह सबका आ गया। चलिए अब तो होशियार हो गए आप। अब अगला टाइप देखते हैं। आप बताइए average कितना है? 261। संख्याएं कितनी हैं? संख्याएं कितनी हैं? 43। अब 43 संख्याएं हैं तो एक जी खुद हो गई। अब 43 संख्याएं हैं, एक ये खुद हो गई, बची कितनी? अरे 43 में से कम कर देंगे तो 43 में से आगे इधर हो, हेलो इधर देखा करो ध्यान से, 43 में से एक कम कर देंगे कितनी बच जाएंगी? 42। अब 42 संख्याओं में 21 इतकू और 21 इतकू। आप बताइए, या तो लिख लो कहा जाता है, लेकिन 3-3 का गैप है तो 3-3 का गैप है तो 3-3 का एक संख्या में, जैसे 3 और 6, एक में 3 का गैप है तो 21 में कितने का हो जाएगा? 63। और बड़ी चाहिए तो जोड़ दो, छोटी चाहिए तो घटा दो, बड़ी चाहिए तो 3 और 6 32। अब समझ गए सबके? सबके नहीं समझ गए? आ गया ना सबको समझ में? चलिए नेक्स्ट टाइप समझते हैं। अब हमने ये कहा 5 क्रमागत संख्याओं का औसत के है, पता नहीं ना कितना है, के दे दिया। यदि अगली 3 संख्याएं मिला ली जाएं तो नया average क्या होगा? ऑप्शन बताइए, टेंशन नहीं लेना, करो, बहुत ऑप्शन है। कितना? K point one, K plus 1.5 रट्टा हुआ है। अरे हाँ, अच्छा यहां सम कर दें तब कितना आंसर आएगा? सम संख्याएं 5 क्रमांक सम संख्याओं का औसत, अटक गए ना। अरे यहां 5 क्रमांक सम कर दें, अब बताओ, बस खेल खत्म। तुम पे ही नजर है हमारी, पढ़ लो पढ़, लग जाएगी, चिपक जाओगे कहीं तो बढ़िया है। हाँ जी, किसी का आया? अभी तो कह रहे थे कोई भी दे दो, अभी तो हमने सम किया है बस। ये देखो रटा हुआ सवाल था वो। वाह, और कैसे था वो? कितना? चलिए देखते हैं, दोनों को देखते हैं एक एक करके। पहले हटाते हैं इसको। देखो भैया, इसको करने के कई तरीके हैं। एक तरीका तो वही है अपना पुराना वाला detail, x, x plus 1, x plus 2, x plus 3 और x plus 4। ज्यादा है कहीं का ना भाई, औसत बीच की संख्या होती है, तो x plus 2 का जो मान है वो कितने के बराबर हो जाएगा? k। अगर अगली 3 संख्याएं और मिला ली जाए, मतलब जितनी जो आती है उतनी तो होनी चाहिए, बस आगे की 3 संख्याएं और मिला लो, जितनी जो है उतनी तो होनी चाहिए, आगे की 3 संख्याएं और, तो 3 x plus 5, x plus 6 और x plus 7। अब बीच में कौन सी आ गई? आप न निकाल पाओ तो फर्स्ट और लास्ट को जोड़ के 2 का भाग दे दो तब भी। अरे तरीके कितने बताए average के, देखो ये बताया कि नहीं, प्रथम और अंतिम जोड़ के 2 का भाग, या बीच की संख्या, या इससे भी, ये तो टफ पड़ेगा इसलिए इससे नहीं कर रहे, ठीक है। चलिए तो आप बताइए अब बीच में कौन आएगी? तो बीच में भैया आवेगी 4 इतना छोड़ो, 4 इतना छोड़ो, बीच में कोई आई ना रही, तो 4 और 3 के बीच में आता है 3.5।
या प्रथम लास्ट को जोड़ो तो x और x, x 2x और x 7/2, तो 2x का आधा x और 7 का आधा 3.5, जैसे चाहो। अब ये इसका मान पूछा है तो यहां से x का मान निकालोगे तो क्या निकल के आएगा, k minus 2, उठा के यहां रख दो बस, k minus 2 plus 3.5, तो आंसर आ जाएगा k plus 1.5। कौन सा सही हो जाएगा? जवाब। लेकिन this is निहायती घटिया तरीका, ऐसे करना ही नहीं हमको, फालतू का तरीका। देखो कैसे करें, आपको हम बताएं। देखो यहां कुछ दे ही नहीं रखा, k का मान ही नहीं दे रखा, और k एक चर संख्या है, k एक कैसी संख्या है, चर, वेरिएबल, तो यहां हम इसका मान कुछ भी रख सकते हैं। तो हम क्यों ना एक काम करें, x वगैरह मानने से अच्छा कोई संख्या ही मान ले 5। बोलो क्या मान लें? अब किसी का मन कह रहा होगा 1 2 3 4 5, किसी का कह रहा होगा 1 लाख 1, 1 लाख 2, 1 लाख 3, 1 लाख 4, 1 लाख 5 मान लो, कुछ भी मान सकते हो, आंसर दोनों से आएगा। अब पता चला तुम्हें यही नहीं आता 1 लाख पर 0 कितनी आती है, तब फिर दिक्कत हो जाएगी। तो इसलिए सरल से ही मान लो 1 2 3 4 5, इनका औसत कितना हो जाएगा, बीच की संख्या, या प्रथम और लास्ट को जोड़ो, 1 और 5 6/2, तो 6/2 कितना होता है, 3। ठीक है, चलो अब वो कह रहा है अगर आगे की 3 संख्याएं और मिला लें, कोई ये k था, इसका मान k है, average k दे रखा है, तो अगर आगे की 3 संख्याएं और मिला लें, मिला लो भैया, तो 5 तक तो है ही, आगे की 3 संख्या और मिला लो, 6 7 8। अब आप बताओ average क्या हो जाएगा, फर्स्ट प्लस लास्ट बट्टे 2, 1 और 8 बट्टे 2, तो 9 बट्टे 2 कितना होता है, 3 की 3.5। कौन कह रहा था 3.5, बताओ भाग देना नहीं आ रहा 9 में 2 का। अब आप बताइए 3 से ये कितना बढ़ गया, 3 से कितना बढ़ गया, 1.5। तो जब 1.5 बढ़ गया तो 3 का मान k है, तो k से 1.5 बढ़ गया, क्योंकि जो ऑप्शन है वो तो k की फॉर्मेट में ना, तो k plus 1.5। अगर यही वो ये कह देता कि कोई डरने वाली बात थोड़ी है, 5 क्रमागत सम संख्याएं, इवन कहते हैं इंग्लिश में, सम संख्याओं का औसत k है। अब बताइए यदि अगली 3 संख्याएं, यदि अगली 3 सम संख्याएं मिला लें तो नया औसत क्या होगा? वैसे ही ऑप्शन है average अभी बताए थे वही वाले। देखो भैया अब आप बताइए ध्यान से, तो क्या दिक्कत है, पिछले वाले में 1 2 3 4 मानी थी, यहां कंडीशन दे रखी है कैसी संख्या है, सम, तो सम मान लो, सम में 1 आएगा क्या, कहां से स्टार्ट करें, तो कर लो, क्या दिक्कत है, 2 है 4 6 8 10, औसत कितना हो जाएगा, बीच की संख्या या फर्स्ट लास्ट जोड़ के जोड़ दो तो 6, या 10 और 2 12 बट्टे 2 6, जाको मानो है के। अब अगली मिला लो कितनी, 3, तो 2 से 10 तक तो है ही, 3 मिलाओ 11, सॉरी 12, 14 और 16। तो प्रथम average कितना हो जाएगा, प्रथम प्लस, अरे मौखिक तो कर सकता हूं, 18 बट्टे 2 कितना हो जाएगा 9, जो पहले वाले से कितना बड़ा हुआ है 3, और पहले वाले का मान k है तो कितना आ जाएगा k plus 3। अब आपको समझ में आ गया, ये क्लियर है। अगर वो यहां पे कह दे विषम तो हम क्या कर लेंगे, यहां पर संख्या मान लेंगे मेरे भाई, क्या मान लेंगे 1 3 5 7 9 ऐसे। वो कह दे 3 से विभाज्य होने वाली 5 संख्याओं का औसत k है, तो यहां संख्याएं क्या मानेंगे 3 6 9 12 15। कह दे 7 से डिवाइड होने वाली 7 9 14 21, मतलब जिससे कह दे बस, कोई दिक्कत नहीं। ये बात सबको समझ में आ गई कि नहीं आ गई? चलिए, अगर मान लो इसी सवाल को ऐसे कह देता, m से प्रारंभ होने वाली 5 क्रमागत संख्याओं का औसत n है, तो m plus 2 से प्रारंभ होने वाली 6 क्रमागत संख्याओं का औसत क्या होगा? और टेंशन थोड़ी लेनी है तुमको कोई। आप बताइए किससे स्टार्ट कराने की कह रहा है, m से। बाहर में गया m, हम तो 1 से करेंगे, तो 1 से स्टार्ट कर लो भैया, 1 2 3 4, कितनी संख्या है 5, तो इनका average कितना हो जाएगा बोलोगे? average कैसे निकालते हैं, बीच की संख्या या प्रथम प्लस लास्ट बट्टे 2, फर्स्ट एंड लास्ट का जोड़ बट्टे 2। अब आप बताइए ये संख्याएं कहां से स्टार्ट हो रही हैं, m से, तो जे है वो m का मान, और average कितना है n, तो ये हो गया n का मान। अब वो कह रहा है m plus 2 से, m plus 2 का मतलब जानते हैं, 2 और जोड़ दो, है ना। m plus 2 का मतलब क्या होता है, 2 और एक्स्ट्रा 2 पद आगे, नहीं समझे? अरे m की जगह 1 है तो m की जगह 1 रखोगे तो 1 और 2 कितना हो जाएगा, 1 और 2 कितना हो जाएगा 3, और इधर आगे का फंक्शन ग्रंथ लिखना है तुमको, ये फंक्शन वो तो हमें धोखा।
मतलब हमारी आंखों में धूल झोंकना है आगे बैठ के, ठीक है, समझ लो तुम्हारा हित चाह रहा है, मेरा कोई फायदा थोड़ी है, तुम लिखो ना लिखो क्या फर्क पड़ता है हम पे, पर समझ लो सही से। देखो समझ में आ जाएगा, आप खुद कर लेंगे, नहीं पता चला यहां तो तुमने नोट कर लिया, पेपर में आ गया, या ये ऊपर दे दिया ये नीचे दे दिया, फिर फंस जाओगे तुम, इसलिए समझना जरूरी है। अब देखो तो m से स्टार्ट थी तो m हमने एक मान लिया, एक से स्टार्ट कर लिया, आप 2 3 कुछ भी कर सकते थे। अब m की जगह 1 है तो 1 और 2 कितना हो जाएगा, m की जगह 1 है तो 1 और 2 कितना हो जाएगा, 3 हो जाएगा। अब बोलोगे कचका ना है, 1 और 2 कितना हो जाएगा, 3 हो जाएगा। तो आप हमको बताइए 3 से स्टार्ट होनी चाहिए। अच्छा अब 3 से स्टार्ट करो, कितनी संख्या है, पहले कितनी, अब कितनी है, हाँ तो 6 लिख दो, 3 4 5 6 7 8। औसत बताइए तो कितना आ जाएगा, अरे बीच की देख लो 5.5 है, या 3 और 8, 3 और 8 11/2 5.5। पहले तो कितना ज्यादा है, 2.5, पहले वाला एन, ऑप्शन एन के रूप में दे रखे होंगे, एन प्लस 2.5। आ गया समझ में कि नहीं आ गया? एक सवाल ओनली फॉर you. अगर मान लो यही, ओ इधर नोट ना हो जाए, ठीक है, इधर देखो, अगर मान लो यही ये कह देता m plus 2 ऊपर कर देता और m नीचे कर देता, अब बताइए आंसर क्या आएगा? आंसर बताओ जी, मत बताओ कहाँ आ जाएगा, क्या कर देते, केवल यही चेंज किया है, ये ऊपर नीचे ये सेम का सेम ही है। बोलो फटाफट, फंस गए? इतनी गर्मी नहीं है जो तुम्हें कह रहे हो, हमसे ज्यादा गर्मी नहीं लग रही होगी, लाइट ही लाइट जल रही है। और नहा के सुबह सुबह तब सही रहता है दिन, नहा के नहीं आए ना सुबह, आए थे फिर क्या लग रही है गर्मी? खाने से गर्मी लगती है इतना? लड़कियों का शर्म आनी चाहिए लड़कों को, लड़कियों का मैथ कमजोर होता है, लड़कियों का पहले आ गया। हालांकि गलत बात है नहीं सोचना लड़कियां, और लो तभी हमारी समझ में नहीं आ रहा, हमारा गणित ही कमजोर है, ये झूठ बात है, ऐसे ही कह देते हैं। हाँ नहीं एक आध जो बैठी हो लड़की हमारे समझ में नहीं, अरे हमारी गलती थोड़ी है, हमारा आता ही नहीं मैं समझ, इसलिए नहीं आ रहा हमको, ये सिर्फ एक अफवाह है, झूठ। देखो आगे, किसी से कह दो कि हिस्ट्री बहुत टफ होती है, अब वो खूब पढ़े उसकी समझ नहीं आएगी, और फिर उससे पूछो समझ नहीं आ रहा कैसे आया, टफ ही इतनी है, और मुझसे कह दो सरल है तो पढ़ लेता आराम से। देखो आगे, m plus 2 से, अब तो m की जगह 1 मान लो ना, क्या दिक्कत है। तो पहले स्टार्ट हो रही है 3 से, 1 और 2 3, और 3 से स्टार्ट होके 5 संख्याएं, तो 3 4 5 6 7, बाकी चेंज थोड़ी किया है, तो average कितना हो जाएगा 5, जो n का मान है। अब m से, m की जगह 1 माना हुआ है, तो 1 2 3 4 5 6, average हो जाएगा बीच का 3.5। कितना कम है इससे? यही आंसर है बस, फालतू का था कह रही है तो ऐसे ही पूछ लिया था हमने। चलिए अगला सवाल, आप हमें ये बताइए, इतनी बात में अगर आपको दिक्कत नहीं हुई तो देखो, पहले बताओ इतनी बात सबको समझ में आ गई? बिल्कुल। अब आगे बढ़ते हैं, आगे हम आपसे ये कहें जैसे सबका सरल है, वाह आंसर सबका आ गया। आप बताइए हमको, प्रथम, रुकना, प्रथम n संख्याओं का औसत k है। आपको एक जानकारी के लिए बता दें, जब आप पढ़ेंगे स्टैटिक्स, जहां माध्यक, माध्य का विचलन वगैरह ये निकालना सिखाया जाता है, वहां average को माध्य कहा जाता है। तो ये वहां पे सवाल माध्य करके भी दे दिए जाते हैं, ठीक है। तो प्रथम n संख्याओं का औसत n के है, प्रत्येक संख्या में एक जोड़ने पर नया औसत क्या होगा? वाह, कितना आया? किनका आया? सही है, ऐसे देख रहे हो जैसे गलत किया, गुनाह कर दिया, पर ये पेपर में नहीं आएगा। पेपर में कैसे आएगा? पहली में 1, दूसरी में 2, इसी प्रकार एनवी संख्या में एन जोड़ने पर नया औसत क्या होगा? आप बताइए। पहले ऊपर वाला देख लेते हैं, देखो ये बाद में करेंगे। पहला सरल है, बहुत सरल है। आप बताइए, देखिए इधर, मैं आपसे कहूं मान लो तीन संख्याएं हैं और तीन संख्याओं का औसत कितना है? 2। वैसे समझा रहे हैं, एन की जगह कुछ भी 3 मान लो। चलो अब प्रत्येक संख्या में एक एक जुड़वा रहा है, तो यहां आ जाए 2, यहां आ जाए, अरे बीच वाली संख्या में भी तो जुड़ेगा एक, और जब बीच में जुड़ेगा तो average भी एक जुड़ जाएगा, खत्म। तो ऐसे ही अगर एन संख्याएं हैं, अगर मान लो एन संख्याएं हैं, कुछ भी है एन संख्याएं जिनका औसत के है, अब बीच में कोई ना कोई तो संख्या आवे ही, 10,000, 1 लाख, 50 लाख कुछ तो आवे ही। अब सब में एक एक जोड़ दो, जब सब में एक एक जोड़ रहे होगे, इसमें भी एक, इसमें भी एक, इसमें, आहा जाऊ में जुड़ेगा। तो जब इसका मान के है तो जहां में एक जुड़ के 9 औसत कितना आ जाएगा? सीधी बात, औसत का मतलब होता है प्रत्येक का हिस्सा। हमने कल बताया था, हमारे प्रधानमंत्री जी अगर अमेरिका गए और वहां के राष्ट्रपति जी ने ये पूछा आपके देश की औसत आय कितनी है, औसत प्रति व्यक्ति आय, तो मान लो 11,000 रुपए उन्होंने बताई, इसका मतलब है सबको मिलते कितने कितने, 11-11 हजार। अब मिलते तो है नहीं, किसी को कुछ नहीं मिलता, किसी को 1 लाख कमा रहा है, कोई 4 लाख कमा रहा है, कोई लूट रहे हैं देश को, कोई एक एक दिन में 10-10 करोड़ कमा लेता है। अभी जिला पंचायत वगैरह में बिक गए, बीडीसी ने 3-3 लाख रुपए कमा लिए, बीडीसी जो बने थे, अरे बहुत ज्यादा। मान लो किसी का 10 सदस्य हुए, वो 3 करोड़ के हिसाब से 30 करोड़ कमा लिए एक दिन में ही, ठीक है। अब ये क्या है, ये सब पैसा तो देश का ही है। अब ये किन का पैसा है? हम जैसे गरीबों का, ठीक है। मतलब हम सब जैसे गरीबों का, ठीक है। तो ये क्या है, अब इन सब में बट जाता है। हम मिल नहीं रहा 10 रुपए खाने को और मालिक है हम 11,000 रुपए के महीने के, ठीक है कहीं, ठीक है। तो ये औसत का मतलब ये होता है प्रत्येक का। अब वहां के कहें ठीक है एक काम करो, सबकी तनख्वाह बढ़ाओ 100-100 रुपया, अरे तो हमारी सबकी बढ़ेगी तो औसत बढ़ जाएगा 100-100 रुपया। जैसे आप बताइए, अभी कोरोना काल में देश का कर्जा बढ़ गया कुछ, अब जो पहले हर व्यक्ति के ऊपर बताते हैं 3-4 हजार रुपए कर्जा आता था, मान लो 500 रुपए हर व्यक्ति पे बढ़ गया कर्जा, तो अब हर व्यक्ति पे कर्जा कितना हो गया, 4500 रुपए। ये average है। average का मतलब होता है सबका। वो कहे सब में 2-2 जोड़ दो, औसत में 2 जुड़ गया। सब में 2-2 घटा दो, औसत में फिर 2 घट गया। सब में 2-2 का गुणा कर दो, औसत में 2 का गुणा हो गया। सब में 2-2 का भाग दे दो, औसत में 2 का भाग दे दो। आ गई बात समझ में? सबका मतलब है औसत। क्लियर है कि नहीं क्लियर है? अरे मान लो सबके लिए 2-2 समोसे मंगाए average, तो 2-2 average हो गया। हमने कहा एक काम करो, आधा आधा गिलास कुछ गीला हो जाए, मतलब कोल्डिंग कर लो, सबके लिए आधा आधा गिलास बढ़ा दो, तो क्या average बढ़ गया? यही तो average है, ठीक है। लेकिन ये सवाल समझने लायक है, इस सवाल को समझेंगे हम लोग कल। एक और बात बताएं खास, ठीक है भैया, इसको कल समझेंगे, ये टाइप ही आगे चलेगा। जिनके पास मोबाइल है उनके पास सीट पहुंच जाएगी, कल भी बताया था। जिनके पास नहीं है वो चुपचाप बैठे रहेंगे, 5 मिनट हैं, 5 मिनट में ये सब नोट करके तब घर जाएंगे, ठीक है। और बाकी आराम आराम से निकलेंगे। और ये एक संग ना है, पता चला कोई सोचे लो इनका बैच भर के चल रहा है, अभी अच्छी बात नहीं है, 15 8-10 दिन बाद अच्छी बात होगी। और सुनो, हेलो बैठ जाओ एक मिनट।